इसका दिन में लूग का 17 वात्याय में 16 वचन में पढ़ता हूँ और एशू के पाव पर मुझ के बल गिर कर उसका दन्यवाद करने लगा और वह सामरी ता यहाँ पे एक व्यक्ति ने एशू को दन्यवाद करता है कौन था वो दस कोडी का रोग वाले एशू के पास गयते चंगा पाने के लिए येशू ने उन लोग को बोला कि तुम मंदीर में जाके याचको को दिखाओ करके तो जाते जाते रास्ते में उनको चंगा मिल गया तो उसमें दस जन में सिर्फ एक जन एशू के पास आके दन्यवाद बोला तो आज परमेश्ववर क्या चाहता है हम जितने भी परमेश्वर से एशू से हमको कुछ अच्छी कारिय मिलता है तो हमको परमेश्वर को दन्यवाद करना चाहिए क्योंकि धन्यवाद से स्तूती से परमेशुर का नाम जादा महीमा होता है चला आईए आज गाने के दौर आम परमेशुर को महीमा करेंगे सियोन में स्तूती तेरी बाट जोती है धन्यवाद करना उसकी महीमा होती है सियोनमी स्थूती तेरी बाट जोती है दन्यवाद करना उसका महिमा होती है प्रभू हमारा है कितना महा देखो हमसे करता है प्याँ प्रभु हमारा है कितना महा, देखो हमसे करता है प्या, आलेलो, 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 स्थूतिया रादना उपर जाती है, आशिश लेकर निचे आती है, प्रभु हमारा कितना महा, देखो हमसे करता है प्या, आलेलो, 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 आमें